Hello friends, welcome to health channel Ayurveda the base of life. उम्र के साथ अक्सर लोगों में हड्डियों के घिसने के कारण या चिकनाई की कमी की वजह से घुटनों में दर्द की समस्या देखने को मिलती है, लेकिन इसके अलावा बहुत से और भी कारण हो सकते हैं जिसकी वजह से आजकल कम उम्र में ही लोगों में ये समस्याएं होने लगी हैं, जैसे कि यूरिक एसिड बढ़ जाने के कारण। ऑस्टियोआर्थराइटिस की समस्या में भी जोड़ों में दर्द, घुटनों में सूजन आ जाती है। बीमारी ज़्यादा बढ़ जाने पर रोगी का चलना फिरना भी मुश्किल हो सकता है। घुटनों के बीच में एक तरह का तरल पदार्थ होता है जो चिकनापन बनाए रखता है और हड्डियां चलने पर आपस में रगड़ नहीं खाती हैं। ये साइनोवियल फ्लूइड कहलाता है। इसकी कमी हो जाती है तो हड्डियों में रगड़ की समस्या के कारण दर्द हो सकता है और अगर ये फ्लूइड बहुत अधिक मात्रा में इकट्ठा हो जाता है तो भी घुटनों में सूजन आ सकती है। जोड़ों की हड्डियों में चोट लगने के कारण भी या किसी और इंजरी से डिसलोकेशन हो जाने के कारण भी दर्द की वजह बन सकता है। जोड़ों को बांधने वाले कार्टिलेज या लिगामेंट में चोट लगने के कारण इनके टूटने की वजह से भी दर्द होता है। ये लिगामेंट ही हड्डियों को बांधने का काम करते हैं। घुटने में अगर किसी तरह का इन्फेक्शन हो जाए या ट्यूमर हो जाए तो ये भी इस दर्द के पीछे की वजह बन सकते हैं। वैसे ये समस्या बहुत कम देखने को मिलती है, लेकिन अधिकतर लोगों में घुटनों के दर्द के पीछे जो कारण होता है वो सबसे बड़ी वजह कैल्शियम की कमी हो सकती है और नमी की कमी हो सकती है। इन वजहों के कारण बहुत सारे लक्षण दिखलाई देने लगते हैं, जैसे घुटनों में सूजन हो सकती है, उनमें सुन्नता आ सकती है, झंझनाहट हो सकती है, उठने बैठने चलने फिरने में परेशानियां हो सकती हैं, घुटने पर रेडनेस, स्वेलिंग हो सकती है, उसमें जलन या हीट जैसा अनुभव हो सकता है, पैरों को सीधा करने में समस्या होती है। अगर आपको भी ऐसी समस्याएं हो रही हैं तो कुछ ऐसे उपाय हैं जिन्हें आपको ज़रूर अपनाना चाहिए। लेकिन वो जानने से पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट ज़रूर करना चाहूँगी कि अगर आप इस हेल्थ चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसे SUBSCRIBE नहीं कर रखा है तो स्वास्थ्य से जुड़ी नई जानकारियों के लिए चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर लीजिए, जिससे ये स्वास्थ्यवर्धक जानकारियाँ आप तक तुरंत पहुँचती रहें। अगर आपको घुटनों में सूजन और दर्द की समस्या बनी हुई है तो इसके लिए आपको गुनगुना पानी और सेंधा नमक मिलाकर उससे सिकाई करनी चाहिए। सरसों के तेल में लहसुन, अजवाइन और लौंग डालकर इसको पकाकर रख लीजिए। लगभग 200 ml सरसों के तेल में 50 ग्राम लहसुन, 25 ग्राम अजवाइन और 10 ग्राम लौंग लेकर पका लीजिए। इसे छान कर रख लीजिए। इस तेल को हल्का गुनगुना करके इससे मालिश करिए। इस तेल का इस्तेमाल कहीं भी जोड़ों के दर्द और सूजन में किया जा सकता है। खासकर रात को सोते समय इससे मालिश की जाए तो बहुत फ़ायदा मिलता है। पैरों के तलवों में भी मसाज करने से आराम मिलेगा।
इनके अलावा कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनका इस्तेमाल करके कैल्शियम की कमी को दूर करके आप इस तरह के दर्द से छुटकारा पा सकते हैं, जैसे कि दूध और डेयरी प्रोडक्ट। रोज़ दूध का इस्तेमाल करना बेहद फ़ायदेमंद है, लेकिन दूध में अगर चार पांच मखाने और दो गिरे अखरोट को क्रश करके बॉयल करके रात में खाना खाने के दो घंटे बाद रोज़ लिया जाए तो इस तरह के दूध का तीन महीने तक लगातार इस्तेमाल करने से आपके हड्डियों में कैल्शियम की कमी को दूर कर देगा। इस तरह के दूध के इस्तेमाल के कारण हड्डियों में चिकनाई बढ़ेगी और इस समस्या के साथ साथ थकान, तनाव और नींद न आने की समस्याएं हैं तो उसे भी ये सुधारने में बहुत असरकारक होगा। ये आपके घुटनों की नमी को बढ़ाएगा, कैल्शियम को बढ़ाएगा और घुटनों की तकलीफ को दूर करेगा। इसके गुण और भी बढ़ा सकते हैं इसमें खसखस के दाने का पाउडर मिला करके। इसमें अगर पकाते समय आधा चम्मच खसखस के दानों का पाउडर मिला लिया जाए, जिसे पोस्ता भी कहते हैं, तो ये और भी फ़ायदेमंद हो जाएगा। इस तरह के दूध का आप खाना खाने के दो घंटे बाद बनाकर ही इस्तेमाल करिए। दूध पचने में थोड़ा भारी होता है। सर्दियों में इसके अलावा आप छुहारे वाले दूध या खजूर वाले दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये शरीर को गर्मी देगा, कैल्शियम और आयरन की कमी को दूर करेगा, ताकत और एनर्जी को बढ़ाने का काम करेगा। आप चाहें तो इसमें एक चुटकी हल्दी भी मिला सकते हैं। इनमें से किसी भी एक प्रयोग का ही इस्तेमाल करिएगा। पान खाने वाले चूने का भी रोज इस्तेमाल शरीर में कैल्शियम की कमी को दूर करता है। चूने का एक चुटकी रोज़ दाल में या सूप में या जूस के साथ मिलाकर लेना बेहद फ़ायदेमंद होता है। इसका अगर तीन महीनों तक लगातार इस्तेमाल किया जाए तो शरीर में कैल्शियम की कमी को दूर कर सकते हैं। मेथी, हल्दी और सोंठ का पाउडर बनाकर रोज़ इस्तेमाल करना भी घुटने के तकलीफ में फ़ायदा पहुंचाता है, क्योंकि आयुर्वेद में दर्द हमेशा वात दोष बढ़ने के कारण ही होता माना गया है। इन चीज़ों का बना हुआ मिक्सचर वात दोष को कम करने का काम करता है। इसके अलावा मेथी का इस्तेमाल भी फ़ायदेमंद होता है। मेथी का एक चम्मच रात में पानी में भिगो कर रख दीजिए, सुबह खाली पेट इसे खा लीजिए और पानी को पी लीजिए, तो घुटने में सूजन और दर्द में ये ज़रूर राहत देगा। हार श्रृंगार के पत्तों का काढ़ा भी इक्कीस दिन तक बनाकर लेने से घुटनों के दर्द और सूजन में आराम पहुंचता है। इनमें से किसी भी प्रयोग का इस्तेमाल करिए और घुटनों के सूजन और दर्द से छुटकारा पाइए। वीडियो की जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और लोगों को जानकारी को पहुंचाने के लिए, उनके फ़ायदे के लिए वीडियो को शेयर कर लीजिएगा और ऐसी स्वास्थ्य से जुड़ी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।